नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर छोटेलाल गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर आदि श्री साहित्यिक मंच पर आप सबका स्वागत करता हूँ। आज के वैचारिक विचार विमर्श का विषय है अवकाश, अध्यापक और अध्ययन। दुनिया भर में जहाँ भी श्रेष्ठतम शिक्षा दी जाती है, वहाँ शैक्षिक अवकाश एक प्रकार की अनिवार्यता है। वहाँ शिक्षकों और छात्रों के अवकाश के कारण न तो गुणवत्ता प्रभावित हुई और न ही कार्य संस्कृति नष्ट हुई। मगर हमारे देश में शिक्षा एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें अध्यापक सबसे निरीह प्राणी है। उसी पर प्रशासन, शासन, समाज, यहाँ तक कि शैक्षिक संस्थाएँ भी हर प्रकार की ज़ोर आजमाइश करती रहती है। अध्यापकों के लिए सम्मान व सहानुभूति का जो संस्कार किसी जमाने में हुआ करता था, उससे उसकी समाज में बौद्धिक प्रतिष्ठा थी। आरोप लगाए जाते हैं कि इस प्रतिष्ठा को खुद अध्यापक ने ही नष्ट किया है। उसका अध्ययन विमुख होना, उसका अध्यापन के प्रति ईमानदार न होना और गैर शैक्षिक कार्यों में कभी सरकारी स्तर पर तो कभी निजी कारोबार के कारण व्यस्त रहना अध्यापकीय प्रतिष्ठा के पतन का प्रमुख आरोप है। क्या यह सच है? क्या सचमुच सच है? अध्यापक चाहे प्राथमिक स्कूल का हो या विश्वविद्यालय का, उसे अवकाश विहीन करने की शिक्षा नीतियों और निर्देशों ने उसका मानसिक धरातल क्षुब्ध कर दिया है। आज से 40-50 साल पहले कोई नहीं कहता था कि अवकाशों के कारण कोर्स पूरा नहीं हुआ, पढ़ाई नहीं होती, कार्य संस्कृति का विघटन हुआ या अध्यापक कामचोर और अध्ययन अध्यापन से विमुख हुआ। फिर ऐसा क्या हुआ? क्यों 210 दिन का शैक्षिक सत्र बनाने, सेमेस्टर सिस्टम लाने, अध्यापकों को अवकाश रहित करने, बार बार प्रशिक्षण, रिफ्रेशर कोर्स करने के बावजूद आज शिक्षकों का न तो वैसा स्तर है, न वैसा समर्पण और न वैसी कार्य संस्कृति है। अध्यापक को अवकाश विहीन करने के पीछे इरादा यह है कि उसे सदा व्यस्त रखो और ऐसे काम देते रहो जिससे उसका मनोबल और आत्मविश्वास ही समाप्त हो जाए। वह केवल एक आज्ञाकारी सेवक बनकर रह जाए। कभी विधानसभा, कभी लोकसभा, कभी ग्राम पंचायत, कभी नगर निगम आदि के प्रश्नों के जवाब एकत्रित करने वाला चलित मजदूर बनकर रह जाए। अध्यापक की स्वतंत्रता छीनकर आप शिक्षा से स्वतंत्रता का संस्कार कैसे दे सकते हैं? अध्यापक को आत्मविश्वासहीन करके आप भावी पीढ़ी में विश्वास कैसे पैदा कर सकते हैं? ऐसे कई प्रश्न हैं।
आखिर अवकाश क्या है? अवकाश अध्यापक की आरामगाह नहीं, यह उसके चिंतन, मनन, विचार और अध्ययन का एकांतवास है। उसकी शिक्षा के प्रति कुछ नया खोजने या सोचने की जगह है। अवकाश का मतलब अपने काम से छुट्टी नहीं, बल्कि अवकाश में किसी नए काम को खोज करना है, जो अध्यापक को अधिक प्रभावशाली बना सके। वह उसके आगामी सत्र या अवकाश के बाद सोचे गए काम की तैयारी भी है। जब शिक्षक के अवकाश पर प्रशासन का आक्रमण होता है तो ऐसा लगता है जैसे एक प्रशासक अपने दफ्तर के काम की तुलना शिक्षक के काम से कर रहा है, अपने अवकाशों से शिक्षक के अवकाशों की तुलना कर रहा है, शिक्षक के अवकाश से ईर्ष्या कर रहा है या अपनी कम छुट्टियों का ज़्यादा छुट्टियों से प्रतिशोध ले रहा है। शिक्षकों के प्रति प्रशासकों का मनोविज्ञान आतंक का मनोविज्ञान है। यह मनोविज्ञान बदलना होगा। अध्यापक के अवकाश को कुछ गलतफहमियों और विभागीय निर्णयों की निरंकुशता से मुक्त करना होगा। अवकाश को अध्यापक का स्व अध्ययन काल कहना होगा। उसका अवकाश छीनकर गुणवत्ता का गलत मनोविज्ञान नहीं रचा जा सकता। अवकाश शिक्षा में नवचिंतन का पर्याय है। धन्यवाद।